प्राम सभी दर्श को आईए आज हम आपके चेहरे पे चमक के लिए कुछ ऐसा उपाय हम बता रहे हैं जिसका आनंद लीजे आप तमाम हमारे पास ऐसे लोग पूछने आते हैं कि गुरी जी कोई ऐसी क्रिया बताईए जो चेहरे पे चमक हो चेहरे पे चमक अब आटीफिसियल नहीं हो सकता किसी प्रसाधन का यूज करने से नहीं आ सकता किसी कास्मेटिक का प्रयोग करने से चेहरे पे चमक नहीं आ सकती ठीक है थोड़ी दिल के लिए आपने पेंट कर लिया है लेकिं जैसे वह अटेगा चेहरा और विक्रित होगा और कुरूप आप कभी भी डिपेस नहों आप कभी भी किसी की निंदा करके क्रोज में आ जाए कि कहा से चयरे पर चमक आजाएगी चयरे चमक के लिए आप तरशा प्रड़ायम करिए प्रड़ायम करने से आपके चेहरे पर इंड़म दिब्ड़ता आती है अब रही बात आप जहां कि वहां पर आपके से चेहरे पर ग्लोब आजाए उसके लिए मैं यह पूपाय बता रहा हूं अगर चेहरे पर कुछ लगाना चाहते है तो छोड़ दिजे जो भी आप का समेटी चीजे यूज कर रहे हैं एक छोटा सा उपाय बता रहे हैं दिन में दो बार लगा लिजिए कि एक दोरान दरदस मिल्ट के अंतराल में आप अपने चेहरे को आकड़ा नहीं लगा पाएंगे चेहरा चमकता दमकता रहेगा जिस मफिल में जाएंगे जिस जगह पर जाएंगे वह जगह जग जगह उठेगी चहक उठेगी तो सुन लें बड़े गवर से एक तो सांत र करता है बादाम चिनिया बादाम की बात नहीं कर रहा हूं पली की बात नहीं कर रहा हूं मैं बादाम की बात कर रहा हूं पांच बादाम या चार बादाम ले लिजिए और दूध कच्छा दूध जो दूध उवाला नहों पाउडर पैकेट डब्बे का दूध नहीं वह दू प्रवासा दो चम्मत दूद लेकर के यह कटोरी में चार या पाच पाच बादाम उसमें भिगो दीजिए दो घंटे बाद या रात को भिगो दीजिए उसको छिल लीजिए छिल करके उसी दूद में उस बादाम का पेष्ट बना लीजिए कच्चा दूद और बादाम का पेष्ट बना करके पूरे चेहरे पर आराम से लगा करके आधे घंटे छोड़ दीजिए फिर चेहरे को साब कर दीजिए दून लीजिए चेहरे पे चमक आएगी फिर 20 मिनद बाद एक राउंड और उसी समय आप लगाई वही बादाम का पेष् रख ले उसके चिलके को उतार करके और उसमें दूद के साथ बढ़िया पेष्ट कर ले चंदन की तरह घिस ले रगड़ ले और उसको अपने चेहरे पर लगा करके दो बार दिद में उज़ करिए फिर अपने चेहरे की चमक देखिए पूरा चेहरा आपका चमकता रहेगा जो निया चाहिया या जो कुछ विक्रतिया हमारे चेहरे पर वह गाइब रहेगी यह था चेहरे के चमक के लिए छोटा सा उपाय कास्मेटिक का प्रयोग कम से कम करिए साबुन का प्रयोग कम से कम चेहरे पर करिए आप चमकते रहेंगे ब्रिधा अवस्था तक करके देख ले आनन्द आएगा धन्यवाद फिर मिलेंगे नई क्रियाओं के साथ तब तक के लिए सब को पड़ाब